नमस्कार आपका सौगत है भगवान स्री कृष्ण ने भगवत गीता में भोजन की नियम बताये है जो भी मनश इस प्रकार से भोजन करता है उसे संसार में यश, लक्ष्मी और कीर्टी की प्राप्ती होती है और अनुचित प्रकार से भोजन करने वाले मनश को जिवन में दरिदर्ता का सामना करना पड़ता है भगवान स्री कृष्ण ने न केवल गीता उपदेश देकर इस संसार को एक नई रहा दिखाई है बल्कि महाभारत में ऐसे कई असंग के उपदेश दिये है जिससे जिवन के स्तर को सुधारा जा सकता है ऐसा ही उपदेश स्री कृष्ण ने महाभारत में भीम को अनवास के समय दिया था स्री कृष्ण ने भीम को भोजन के कुछ ऐसे नियम बताई थे जिनका पालन करके मनुष्य कभी अस्वस्त नहीं होगा स्रीकृष्ण की अनुसार जो मनुष इन भोजन के नियमों का पालन सही से करेगा उस मनुष्ण के घर पर कभी दरिदरता नहीं आएगी और ना ही उसके घर में कभी भी धना और धने की कमी होगी तो चलिया जान लिते हैं भगवान स्रीकृष्ण के द्वारा बताएगे भोजन के नियम इन नियमों का पालन करने से आप कभी भी दरिदरता की चोखट पर नहीं पहुचेंगे और ना ही आपके घर से कभी लक्षमी जाएगी तो चलिया जानते हैं पहली बात भागवत पुरान की अनुसार अन्न को लक्षमी का रूप माना जाता है जिस कारण प्रातकाल में भोजन को कभी भी बिनासनान किये नहीं खाना चाहिए जबकि संद्यकाल में हाथ पेर धोकर ही भोजन को करना चाहिए जो वेक्ती बिना नहाए बिना स्वच्च होए भोज दूसरी बात चाहिए बिना मंत्र उच्चारन के किया गया भोजन मदिरा के सेवन के समान है बिना मंत्र के उच्चारन करे भोजन को कभी ग्रहन ना करे तीसरी बात सिरकिष्ण भोजन का तीसरा नियम बताते हुए भीम से कहते है कि अधिकिसी मनुश को लंबी आयू की कामना है तो उसे मात्र सात्विक भोजन ही करना चाहिए उसे तामसिक भोजन से दूर ही रहना चाहिए साथ ही अवश्चक्ता से आधिक भोजन करना भी इस शरीर के लिए अनुचित होता है इसलिए भोजन थोड़ी मात्रा में और सात्विक ही करना चाहिए तामसिक भोजन से जैसे कि मासाहार या त्यदिक तिक्तों और मसालिदार भोजन कभी नहीं करना चाहिए चोती बात भगवान स्रीक्रिष्ण की अनुसार चोता नियम है कि मनुष्य को कभी भी आहार की तोर पर मास का सेवन नहीं करना चाहिए अगर मनुष्य मास का सेवन करता है तो उसके द्वारा किये गए सभी पुन्य कर्म नष्ट हो जाएंगे अईसे मनुष्य को नर्क में अने कोई आतनाई दी जाती है मनुष्य को मास और मद्रिया का सेवन कभी भी करना नहीं चाहिए चटी बात श्रीक्रिष्ण भोजन का छटवा नियम बताते होए कहते है कि मनुष्य को कभी भी दक्षिन और पस्चिम दिशा की दरब मुख करके भोजन नहीं करना चाहिए, जो मनुष दक्षिन की दिशा की और मुख करके बैठता है, उसका भोजन भूद प्रेतों को लगता है, जो मनुष पस्चिम दिशा की और मुख करके भोजन करता है, उसके शरीर में हमेशा रोगु की व्रद्दी होती है, इसलिए मनुख को भोज दिशा के और करके बैटना चाहिए इस दिशा में मूँ करके भोजन करने से विक्ति का शरीर निरोगी रहता है और उसे सुख सम्रदी की प्राप्ति होती है छटी बात सिरकष्न कहते हैं कि किसी भी पुरुष को उसकी पत्नी के साथ भोजन नहीं करना चाहिए जो पुरुष अपने सगे सबंदियों को छोड़ कर अपनी पत्नी के साथ भोजन करता है वह आयू हीन हो जाता है जबकि उसकी पत्नी के द्वारा किये गए सभी वरत और दान नश्ट हो जाते हैं इसलिए महिलाव को कभी वे अपने पत्नी के साथ भोजन नहीं करना चाहिए पत्नी के भोजन के पश्चात भोजन करने वाली स्त्री घर में सुक्सम्रद्दी लाने वाली होती है और ऐसी स्त्री के पत्नी के आयू में व्रद्दी होती है सात्यु बात सिरकेशने कहते हैं कि भोजन का आखरी नियम है जिस भोजन को कोई भी लांकर गया हो या जिस भोजन में बाल हो या जिस भोजन को किसे ने ठोकर मारी हो उस भोजन को कभी करना नहीं चाहिए ऐसे भोजन को पशु को खिला देना चाहिए जो मनुश्य इस प्रकार के भोजन क वो समय के साथ अधिक दरिदरी हो जाता है।